हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे मिल्क केक की रेसिपी जो कि बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही स्वादिष्ट बनके तैयार हुई है। इस मिल्ककेक को हमने सूजी से बनाई है। suji ke Milkcake खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होते हैं, बनाने में बहुत ही आसान है। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स आइए देखिए suji ke Milkcake कैसे बनाते हैं। यहाँ पे गैस पे एक कढ़ाई चढ़ाएंगे और इसमें डालेंगे आधा कप घी। घी को अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे और अब हम इसमें डालेंगे सूजी। घी अच्छे से गर्म हो गया है तो इसमें डाल देते हैं एक कप बारीक वाली सूजी। मोटी या बारीक आप कोई सी भी ले सकते हैं। अब हम लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे भुनेंगे, जिससे कि सूजी का कच्चापन खत्म हो जाएगा, सूजी अच्छे से भून जाएगी। और गैस का फ्लेम हाई नहीं करेंगे सूजी भूनते समय, नहीं तो ये कच्ची रह जाएगी और इसका कलर डार्क होके जलने लग जाएगा। हमें इसका कलर बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है। इसे चार से पाँच मिनट तक हम इसी तरह से लगातार चलाते हुए भूनते रहेंगे। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे और ये देखिए घी में सूजी अच्छे से फूल के सॉफ्ट हो गई है और हमने इसे पाँच मिनट तक भून लिया है। गैस बंद कर दिया है और इस समय हम इसे एक से डेढ़ मिनट तक ऐसे ही कढ़ाई को चला लेते हैं, जिससे कि ये भुनी हुई सूजी थोड़ी ठंडी हो जाएगी। तो यहाँ पे सूजी को मिक्स करते हुए चला लिया था। अब ये सूजी थोड़ी सी ठंडी हो गई है तो इसमें डालेंगे आधा कप milk powder. जब सूजी हल्का सा ठंडा हो जाए तो इसी समय milk powder डाल के इसे मिक्स करेंगे, जिससे कि milk powder की गुठलियाँ नहीं बनेंगी। तो ये देखिए अब मैंने गैस बंद कर रखा हुआ है और इसे मिक्स कर दिया है। तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस पे से कढ़ाई हटा देंगे और इसके बाद अब हम बनाएंगे चाशनी। तो यहाँ पे चाशनी बनाने के लिए गैस पे एक बर्तन चढ़ाएंगे और इसमें डालेंगे एक कप चीनी। चीनी से थोड़ा कम यानी कि दो तिहाई कप इसमें पानी डाल देंगे और चीनी के पिघल जाने तक हम इसे अच्छे से पका लेंगे। हमें ये चाशनी तार वाली नहीं चाहिए, चिपचिपी चाशनी चाहिए बस। तो यहाँ पे चीनी अच्छे से पानी में घुल चुकी है, ये देखिए।
तो इसमें थोड़ा सा डाल देते हैं एक चौथाई टेबल स्पून इलायची पाउडर। इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो इलायची पाउडर डाल के हम इसे मिक्स करते हुए दो से तीन मिनट तक और पका लेंगे, जिससे कि ये चिपचिपी हो जाएगी। तो अभी ये चाशनी पतली है तो हम इसे पका लेते हैं और इसके बाद हम इसे पकाने के बाद चेक करेंगे। तो जब हम इसे उंगलियों पे चेक करेंगे तो ये तेल जैसी चिकनी होनी चाहिए, उंगलियाँ इस पे से फिसलनी चाहिए। तो ये देखिए, अब ये चाशनी बनके तैयार हो गई है, उबाल आ गया है, गैस बंद कर दिया है मैंने और इसे चेक कर लेते हैं। तो ये बिल्कुल तेल की तरह फिसल रहा है और ये चिपचिपी चाशनी तैयार हो गई है। इस गरम चाशनी को तुरंत ही हम भुने हुए सूजी में डाल देंगे और गैस का फ्लेम लो टू मीडियम करेंगे और इसे मिक्स करेंगे। तेज हाथ से चलाते हुए मिक्स करेंगे ताकि इसमें गुठलियाँ नहीं पड़े। तो ये देखिए, इस तरह से लगातार चलाते हुए मैं इसे मिक्स कर रही हूँ। धीरे धीरे सूजी गाढ़ा होने लग रहा है, फूल के बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है, ये देखिए। तो बस जैसे जैसे ये गाढ़ा होने लगेगा, इसमें से घी छूटने लगेगा और ये चिकना हो जाएगा। तो अभी ये कढ़ाई में चिपक रहा है, ये देखिए। तो इसे और गाढ़ा हो जाने तक हम इसे मिक्स कर लेते हैं। अब ये कढ़ाई छोड़ने लग गया है, ये देखिए। तो बस इस समय गैस बंद कर देंगे और अब हम इसे जमने के लिए रखेंगे। तो यहाँ पे इस मिश्रण को कोई भी प्लेट या ट्रे में डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पे ट्रे पे बटर पेपर लगा दिया था और सारा ये सूजी का मिक्स इसमें डाल के इसे फैला देंगे। आधे घंटे तक के लिए हम इसको इसी तरह से छोड़ देंगे, जिससे कि ये ठंडा होके अच्छे से जम जाए और सेट हो जाए। तो बस पूरे में हमने इसे फैला दिया है। अब हम इसे रेस्ट के लिए छोड़ देते हैं। आधे से पौन घंटे में ये अच्छे से ठंडा हो गया है और ये सेट हो गया है तो इसे ट्रे में से निकाल लेते हैं और इसके ऊपर का जो ये बटर पेपर है, इसे भी निकाल लेते हैं। तो ये बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। इस तरह से हमने यहाँ पे बटर पेपर को हटा लिया है और अब हम इसे कट करेंगे। तो ये जो मिल्क केक है, ये बहुत ही सॉफ्ट बना है, ये देखिए। और सूजी से बनाया हुआ मिल्ककेक बहुत ही स्वादिष्ट होता है खाने में, बनाने में कोई भी झंझट नहीं है और इसका दरदरा टेक्सचर देख के ही मुँह में पानी आ रहा है। बहुत ही स्वादिष्ट बना है, बिना दूध के ये मिल्ककेक बनके तैयार हुआ है। बनाने में तो आसान है ही, खाने में ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है। बहुत ही आसानी से हमने इसे पहले इस तरह से लंबाई में काटा है और अब हम इसे चौड़ाई में थोड़े से छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेते हैं। तो ऐसे प्लेट घुमा देंगे और इसको हम मिल्क केक का साइज़ में कट कर लेंगे। तो जैसे मार्केट में मिलते हैं उसी तरह से ये देखने में लग रहे हैं और खाने में मार्केट के मिल्क केक से बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है ये। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही सॉफ्ट, एकदम दानेदार, बिना दूध से बने हुए suji ke Milkcake बनके तैयार हो गए हैं। बहुत ही स्वादिष्ट है ये, बनाने में आसान है, कम समय में झटपट से ये बन जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।